आखिर क्यों सिर्फ चंद ही लोग कामयाब हो पाते हैं, बाकी क्यों नहीं? हमारी आजकल की चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटी से भरी इस दुनिया में चंद ही लोग ऐसे होते हैं जो कि Top 1% में अपनी जगह बना पाते हैं।
A big part of the conversation that happens in the manosphere and the red pill movement is the concept of a high value man.
Refer to yourself as a high value male.
What is at the top? What is number one above all? Is it being the richest man in the world? No. Is it being a billionaire? No.
अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, welcome back. आज हम जानेंगे nine qualities of high valued man. Quality number one, brave and fearless. एक हाई वैल्यू इंसान बहादुर और नाडर होता है क्योंकि वो ज़हनी तौर पर आज़ाद होता है। उसकी ये सोच होती है कि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जो मैं नहीं कर सकता। फियर is your enemy. याद रखिए, खौफ ही वाहिद चीज़ है जो कि आपके रास्ते में आपके पोटेंशियल की सबसे बड़ी रुकावट है। और एक हाई वैल्यू इंसान हमेशा सच्चा इंसान होता है क्योंकि झूठे इंसान की कोई भी इज्जत नहीं करता। जो इंसाफ करता है और फेयर इंसान होता है। और इसके साथ साथ हाई वैल्यू इंसान सेल्फलेस होता है। याद रखिए, कभी भी सेल्फिश इंसान की भी कोई इज्जत नहीं करता और ना ही बुज़दिल आदमी की कोई इज्जत करता है। दलेरी आपको रिस्पेक्ट दिलवाती है और ऐसा इंसान बड़े बड़े काम करता है। आप अपने डर की वजह से वो काम नहीं कर पाते जो आपका दिल चाहता है। याद रखिए, जो आपका दिल चाहता है ना कि मैं ये काम करना चाहता हूँ, वो पॉसिबल है। शर्त यह है कि अगर आप अपने अंदर के डर और फियर को खत्म कर देंगे तो आप जितना ज्यादा अपने आप को आजमाएंगे, आप जितना ज्यादा चैलेंजेस का सामना करेंगे, आप उतने ही ज्यादा बड़े इंसान बनते चले जाएंगे। कामयाब इंसान वही होता है और हाई वैल्यू इंसान वही होता है जो कि बड़ी सोच रखता है, बड़ा ख्वाब रखता है और उसके बाद कभी भी हार नहीं मानता। याद रखिए, हमेशा इंसान के कैरेक्टर की पहचान उसके बुरे वक्त में ही होती है। Quality number two, self reflection. एक बड़ा इंसान खुद को पहचानने में वक्त लगाता है। नो your self, अपने आप को जानिए कि आप क्या कुछ करने के काबिल हैं। एक हाई वैल्यू इंसान रेगुलरली अपने गोल्स और अपनी वैल्यूज का जायजा लेता रहता है और वो हमेशा ऐसा काम करता है जो कि उसकी पर्सनल ग्रोथ और उसकी डेवलपमेंट में हिस्सा डालते हैं, ना कि वो सारा दिन अपने सोशल मीडिया पर अपना टाइम जाया करे। Quality number three, responsibility. Successful लोग अपनी लाइफ की हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेते हैं। आप अपनी जिंदगी में कभी भी किसी का सहारा तलाश ना कीजिए क्योंकि जिंदगी अपने दम पर जी जाती है और दूसरों के कंधों पे तो जनाजा उठा करता है। जिंदगी जीने के दो ही तरीके हैं, या तो फिर बर्दाश्त कीजिए जो हो रहा है उसे होने दीजिए, या फिर जिम्मेदारी उठाओ उसे बदलने की। Specially if you want to change your life. जरा खुद से सोचिए कि अगर आप अपनी जिंदगी की जिम्मेदारी खुद से नहीं उठाएंगे तो कोई दूसरा कौन आने वाला है जो आपकी जिंदगी बनाएगा। So wake up. Quality number four, decide exactly what you want. एक बड़ा इंसान अपनी लाइफ में बहुत जल्दी इस बात को समझ जाता है कि उसे अपनी लाइफ में क्या करना है। Most people in life don't get what they want because they don't know what they want. जितना जल्दी हो सके अपनी लाइफ में कोई गोल सेट कीजिए, अपनी ज़िंदगी को एक मकसद दीजिए, क्योंकि high valued man are goal oriented. They set clear and achievable goals और फिर अपने गोल्स पर मेहनत लगन, डेडिकेशन, मोटिवेशन और सेल्फ डिसिप्लिन के साथ काम करते हैं और उन्हें पूरा भी करते हैं। Quality number five, continuous learning. याद रखिए, एजुकेशन कभी भी क्लास में नहीं खत्म होती। हाई वैल्यू इंसान के अंदर हमेशा चीजों को लर्न करने की, सीखने की, नॉलेज की प्यास मौजूद होती है। चाहे फिर वो किताबें पढ़ना हो, मेंटोर्स की मदद लेना हो, वर्कशॉप्स अटेंड करना हो या फिर अच्छा कंटेंट कंज्यूम करना हो। बड़े इंसान हमेशा जिंदगी में सीखते ही रहते हैं, उनका लर्निंग प्रोसेस कभी भी नहीं रुकता। अगर आप में ये आदत नहीं है रीडिंग की या पढ़ने की, तो आज से ही इस आदत को डेवलप करें, क्योंकि लर्निंग मीन्स इंप्रूवमेंट और हमारी पूरी लाइफ सेल्फ इंप्रूवमेंट का ही नाम है। आप जितना ज्यादा अपने आप को इंप्रूव करते चले जाएंगे, आप उतने ही ज्यादा अजीम इंसान बनते चले जाएंगे। Quality number six, face resistance. हमारी इस यूनिवर्स में छोटे से लेकर बड़े काम में भी जो सबसे बड़ी रुकावट आती है वो है resistance. To become a high value man you have to face resistance, क्योंकि अगर आप फेलियर, डिसअपॉइंटमेंट्स, प्रेशर का सामना नहीं करेंगे तो आप कभी भी कामयाब नहीं हो पाएंगे। चाहे आपका काम करने का दिल है या फिर नहीं है, अगर आप रोजाना एक्शन ले रहे हैं ना तो आपको कोई भी नहीं हरा सकता। To achieve anything in life you have to face resistance, क्योंकि no pressure no diamond. Pressure ही वो वाहिद चीज है जो कि आम से कोयले को भी हीरे में बदल देता है। हम सब ये चीज रियलाइज नहीं कर पाते कि हम सब अशरफुल मखलूकात हैं, हम सब के अंदर वो स्ट्रेंथ अल्लाह ताला ने रखी है और इस स्ट्रेंथ को हम तभी डिस्कवर कर सकते हैं अगर हम अपने आप को रेजिस्टेंस के सामने डालते हैं। Quality number seven, self believe. Always think big, dream big and expect big things. जब आपका मकसद बहुत बड़ा होता है तो आपके अंदर रिस्क लेने की एबिलिटी पैदा होती है और एक चीज जो आपको इनविंसिबल बनाती है वो है self believe. Always believe in yourself. कुछ भी हो जाए जिंदगी में, जितनी ज्यादा मुश्किलात आए, कठिनाइयां आए, आपने अपने बारे में पॉजिटिव अफर्मेशन ही रखनी है and never compromise on your dreams, क्योंकि अक्सर लोग मुश्किल वक्त में अपने ख्वाबों को क्विट कर देते हैं या फिर हार मान जाते हैं। बल्कि आपको ये समझना चाहिए कि जितना बड़ा आपका गोल होगा उतने ही ज्यादा आपको शॉक्स लगेंगे। Failure is a best teacher. If you assess and analyse your mistakes, it is a stepping stone of moving higher. Quality number eight, honour and dignity. एक हाई वैल्यू इंसान हमेशा गैरतमंद और ऑनरेबल होता है। वो अपनी लाइफ में जो भी करता है अपने दम पर करता है, कभी भी दूसरे के कंधों का सहारा नहीं लेता। Honour and dignity, these traits contribute to a strong positive character that is respected by others. And most important, self respect. एक आला ज़र्फ इंसान ही अपनी कदर करता है and specially maintain a positive self image, और दूसरों की खातिर अपनी असूलों पर कभी भी कंप्रोमाइज नहीं करता। अपना म्यार, अपना वकार, अपना किरदार और अपना हौसला हमेशा बुलंद रखता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एक कम ज़र्फ, कमीना और मुनाफिक इंसान हमेशा दूसरों का सहारा लेता है, क्योंकि वो खुद तो कुछ करने के काबिल नहीं होता। आप खुद क्या हैं, that decide your worth. So make yourself valuable. कोई दूसरा आपकी वैल्यू इंक्रीज नहीं कर सकता, आपको खुद अपना म्यार और अपना कद इंक्रीज करना पड़ेगा। Last but not least, number nine, will power. एक बड़े इंसान के अंदर और हाई वैल्यू पर्सन के अंदर ही बहुत बड़ी विल पावर मौजूद होती है। याद रखिए, हार्ड वर्क करने का मादा एक आम इंसान को भी जमीन से उठाकर आसमान तक पहुंचा सकता है। इस दुनिया में बड़े बड़े हट्टे कट्टे नौजवान आए और चले गए, लेकिन दुनिया किसी को याद नहीं रखती। याद उसी को रखती है जिसमें हाई विल पावर मौजूद होती है, जो अपनी जात से हटकर इंसानियत के लिए और दूसरों के लिए भी कुछ करके जाता है। हमेशा एक इंसान का दिल, गुर्दा और जिगरा काम करता है। तो these are nine qualities of a high valued person. I hope you find this video useful. Don't forget to like and subscribe. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।